आप सभी का स्वागत है और आप लोगों से एक अनुरोध है कि अगर आप टोपी का video देखने के लिए आए हैं तो कृपया पूरा video देखें और अच्छी सी टोपी बनाएं।
sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आइए ये सुंदर सी टोपी आज हम इसको बनाने का तरीका देखेंगे। क्रोशिए से बनी हुई है और आप जैसे कि देख पा रहे हैं बहुत सुंदर है और बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले तो हमको जो चीज़ सीखनी है वो ये किनारी, ये सुंदर सी किनारी कैसे बनी है इसको हम देखते हैं। डबल ऊन करके हमको चेन बनानी है, जो फाउंडेशन चेन है। तो हम पीछे थोड़ी सी ऊन छोड़े दे रहे हैं, इससे छिपाने में सुविधा रहती है और सफाई से वो छिप जाती है। तो इस तरह से हमने ये लिया और अब हम चेन बना रहे हैं। मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी अभी। देखिए ये हमने थोड़ी सी चेन बनाई, चार चेन। अब हमने पीछे की तरफ पहली वाली चेन में क्रोशिए को डाल लेंगे, क्योंकि इस चेन को हम राउंड में, गोल में करने वाले हैं। तो इस तरह से जब हमने कर लिया तो आगे की अब हम चेन बनाएंगे तो ये हमारा जब हम अगली बुनाई करेंगे तो अच्छी हो जाती है बुनाई, ये मुड़ती नहीं है, ट्विस्ट नहीं होती है। अब हमको चेन कितनी डालनी है, फिलहाल मैं सेवेंटी, सत्तर चेन बना रही हूँ। ये जो ऊन है ये मेरी मोटी ऊन है थोड़ी, और हमारा जो माथा होता है ना उसका हम गोला नाप लीजिए। आप सत्तर चेन बनाकर इंच टेप से नाप लीजिए, और अगर आपको थोड़ी ऊन पतली है, ज़्यादा बनाना है तो उस अनुपात से आप अस्सी चेन भी बना सकते हैं। तो इस तरह मैं फ़िलहाल सेवेंटी, सत्तर चेन बनाकर आपको मिलती हूँ। ये देखिए ये मेरी सिक्सटी नाइन हो गई। मैं एक और आपको बनाकर दिखा देती हूँ। ये मेरी सेवेंटी, सत्तर चेन हो गई।
ये मेरी माथे की गोलाई है।
तो आपको जितनी भी रखनी है, बच्चे का बनाना है, बड़े का बनाना है, उस हिसाब से आप देख लीजिए। मैं यहाँ पर दिखाऊं आपको, शुरुआत में मैंने दो लाइन इसकी अलग बुनी थी, फिर इसको ज्वाइन किया था, लेकिन अभी मैं शुरुआत से ही ज्वाइन करना चाहती हूँ। फिर ये हमने राउंड में बनाया, यहाँ पर इतना सा अलग करके फिर हमने राउंड में बनाया था। इसको हम अभी शुरुआत से ही राउंड में करने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहली जो हमारी लाइन है, जो हमारी ट्रिक है, तो इसको हमने अब सिंगल ऊन कर ली है और इन दोनों को अब हम बंद कर ले रहे हैं। ये हमारा सर्किल बन गया। अब एक चेन ले लेते हैं कि हमको थोड़ा सा घूमने की सुविधा रहे। अब देखिए ये जो वी है, ये तो अंग्रेजी का वी अक्षर जैसा है, इसके पीछे ना ये एक हाफ सर्किल, आधा चांद सा होता है, ये उभरी हुई एक ऊन होती है। तो इसमें से हमको अब काम करना है।
दोहरी ऊन से हमने चेन बनाई है, इसलिए दोनों ऊन लेकर दोनों ऊन के नीचे से ये हम सिंगल क्रोशिया बना रहे हैं। देखिए ये हम फिर अगले वाले में आए नेक्स्ट में, और ये दोनों ऊन के नीचे से निकाला और ये सिंगल क्रोशिया। जब इस तरह से हम अपनी बुनाई कर रहे हैं तो जो मैं दिखा रही थी आपको, ये सुंदर सी हमारी किनारी नीचे आ रही है और ये हमारा सुंदर सा एक बहुत ही प्यारी लुक इसकी है। तो इस तरह से ये हमारी ट्रिक हुई। ये हम यहाँ से निकालते हुए पहली एक लाइन पूरी सिंगल क्रोशिए से, अब हम इसको लाइन नहीं कहेंगे, ये हमारा पहला राउंड है। पहला राउंड हम पूरा इस तरह से सिंगल क्रोशिए से, ये हमारा जो ए कलर है उससे हम कर रहे हैं। तो मिलते हैं हम अपना राउंड पूरा करके। बहुत आराम से आसानी से ये होता चला जाता है, कोई परेशानी नहीं होती है। जो भी आपके साइज़ का आप अपनी टोपी बनाएंगे, इस ट्रिक को आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, टोपी की ही बात नहीं है। आप जैकेट बनाते हैं उसमें भी नीचे की पहली लाइन इस तरह से आप शुरू कर सकते हैं। अब देखिए ये हमने काफ़ी सारा बना लिया, जो हमारा पहला राउंड था हम लास्ट में आ गए। तो यहाँ पे बस थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि ये जो हमारा, ये देखिए ये जो वी वी वाली लाइन है ना, ये हमारी एक समान रहे। बस यहाँ पर आकर हम इसको ज्वाइन कर देंगे, उसके बाद इसमें कोई परेशानी या कोई गड़बड़ होने की बात नहीं है। तो ये हम लास्ट में बना रहे हैं और आप इसको सफाई से देख लीजिए। ये जो वी वी का है ये एकदम स्ट्रेट रहना चाहिए और यहाँ पर आकर हम इसको, इन ऊनों को हम बाद में सुई से छिपाएंगे। तो यहाँ पर आकर हमने अपने राउंड को ये बंद कर लिया, इस तरह से स्लिप स्टिच से बंद कर दिया। अब ये हमारा ठीक हो गया, एक चेन बनाई हमने। तो ये पहली बार अभी हम इसको इस तरह से ले रहे हैं, चेन बना ली हमने ये। तो अभी ये फाउंडेशन की लाइन है तो इसको हम सिंगल क्रोशिया करके बना रहे हैं। बाद में ये हमने थोड़ा फर्क ढंग से बनाया है, तो वो जब हम यहाँ पहुंचेंगे तब दिखाएंगे। यहाँ पर हमने ये दो लाइन सिर्फ इस तरह से करी है। तो अब ये जो दूसरी लाइन है वो एक एक जो हमारा पहला वाला सिंगल क्रोशिया है उसके ऊपर एक एक सिंगल क्रोशिया करते हुए हम अपना सेकंड राउंड पूरा करेंगे। आप चैनल पर पहली बार आए हैं और बुनाई के शौकीन हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेहतरीन बुनाई और क्रोशिया के पहले भी वीडियोस upload हो चुके हैं और आगे आने वाले समय में और भी अच्छे video upload होने वाले हैं। तो इस तरह से ये राउंड पूरा करके फिर हम मिलते हैं आपको।
अब देखिए ये हमारा सेकंड राउंड पूरा होने वाला है। तो हमें थोड़ी सी क्या-क्या बातों का ध्यान देना है कि इसकी ना गिनती ना बढ़ जाए। सेवेंटी हमने लिए थे चेन, सत्तर चेन थी, तो ये हमारे सेवेंटी ही सिंगल क्रोशिया हो रहे हैं। अब यहाँ पर हमारा ये आप कोई निशान लगा सकते हैं पिन से, मार्कर से। सेकंड कलर बी कलर को अब हम यहाँ पर ज्वाइन करेंगे। तो इस तरह से जब हमारे दो लूप होते हैं क्रोशिए पे तभी हम ज्वाइन करें तो अच्छा रहता है। तो इस तरह से हमने लेकर इसको ज्वाइन करना है। अभी ये हमारे दो लूप थे तब हमने डाला था सेकंड कलर। अब देखिए ये हमारी लाइन सीधी आ गई है इससे। अब हम आगे की बुनाई शुरू करेंगे। दो चेन ली हमने और बी कलर से प्रत्येक ये जो हमारा लूप है इसमें हम एक डबल क्रोशिया बना रहे हैं। ये लेकर जिसको हम चावल कहते हैं, प्रत्येक में एक एक चावल बना रहे हैं। तो ये बहुत आसान पूरा राउंड है। ये ऊन ना थोड़ी मोटी है मेरी टोपी के लिए, थोड़ी मोटी ऊन ही अच्छी होती है, इसलिए मैंने सेवेंटी सत्तर लिए हैं। आप थोड़ा ऊन के हिसाब से थोड़ा माथे की गोलाई को नाप कर उस हिसाब से चेन बनाइएगा। तो अभी मैं आपको ये वाला राउंड पूरा करके फिर मिलती हूँ। Simple कुछ नहीं करना है, सिर्फ दो ऊन के नीचे से, जिसको वी कहते हैं ना हम, ये वी जैसा जो है ये, इसके नीचे से ये हम ऊन निकालकर डबल क्रोशिया या जिसको हम चावल कह देते हैं वो हम बना रहे हैं। ये हम अपना देखिए बी कलर से हमने पहला राउंड पूरा कर लिया। तो मैं बार-बार आपका ध्यान इस ओर दिला रही हूँ कि ये ऊन मोटी है और मैं लूज बुन रही हूँ। आप देख रहे हो ना कितना ढीला ढीला बुन रही हूँ। तो इस हिसाब से आप अपना साइज सेट करेंगे। तो मैं यहाँ लास्ट में आई और मैंने इसको बना लिया। अब देखिए जो एक बात थोड़ी सी छोटी सी बात होती है कि जिस ऊन से हमको ऊपर बुनाई करनी है इसको हम ऊपर लपेट कर ले लेंगे। यहाँ अभी हमको बी कलर से एक राउंड और बुनना है, इसलिए जो एक कलर है उसको हमने ऊपर यहाँ फंसा लिया है। अब यहाँ पर आकर हम इसको, ये हमारा यहाँ राउंड पूरा हो रहा है ना, तो यहाँ पर आकर हम उसको फिर से स्लिप स्टिच से बंद कर रहे हैं। अब उसके बाद हम तीन चेन बना रहे हैं जो एक डबल क्रोशिया के बराबर हो जाती है। अब आगे का जो काम है उसको समझिए। इसको कहते हैं फ्रंट पोस्ट से बुनना क्रोशिए का। ये जो डबल क्रोशिया है या चावल है, अभी तक हम यहाँ ऊपर से बुन रहे थे, अब ऊपर से नहीं, इस चावल के आगे से फ्रंट से हमने इसकी मानो गर्दन में ना क्रोशिया डाला इस तरह से, और बस बुनना क्रोशिया का वही है डबल क्रोशिया, लेकिन गर्दन में डालकर बुनना है। इसको फ्रंट पोस्ट से बुना और इसको बैक पीछे से। मैं पहले आपको दिखा दूं, जैसे ये हमारा चावल है तो पीछे से यहां से हमें क्रोशिया डालना है।
ऊन लपेटनी है और पीछे से क्रोशिया डालकर इस तरह से हमें निकालकर और ये हमें बैक पोस्ट से क्रोशिया बुनना है। तो एक क्रोशिया, ये डबल क्रोशिया हमको फ्रंट पोस्ट से बुनना है और दूसरा वाला हमको बैक पोस्ट से, मतलब एक आगे से बुनना है और एक पीछे से। तो दूसरी जो राउंड है हमारा, सेकंड राउंड, वो इस तरह से पूरा बुना जाएगा। तो मिलती हूँ मैं आपको ये वाला राउंड पूरा करके आखिरी में आकर मैं आपको फिर से मिलती हूँ। और आगे की ये मुझे बात आपको बतानी है, यहाँ पर थोड़ी सी फर्क बुनाई करी है हमने, वो मैं आपको बताती हूँ। अब देखिए ये हमारा सुंदर सा डिज़ाइन दिखाई दे रहा है ना, उभरा उभरा, कितना प्यारा ये डिज़ाइन है। तो बस अब हम अपना राउंड यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं। तो एक फ्रंट पोस्ट एक बैक पोस्ट करते हुए हम आए। अब ये देखिए इसमें ना थोड़ा ये और आप समझ लीजिए कि अगर आपकी यहाँ पर गिनती बढ़ रही है, ये हमारे सत्तर हैं, अगर आपको लग रहा है कि बढ़ रहा है तो हम यहाँ पर आकर उसको एडजस्ट कर लेंगे। तो फिलहाल तो मेरे को ज़रूरत नहीं महसूस हो रही है। तो यहाँ पर आकर मैं ये लास्ट टाइम बना रही हूँ, बैक पोस्ट से बनाया मैंने, निकाला यहाँ से, और इसमें ये जो मेरी पहले की तीन चेन थी उसमें आकर मैं इसको बंद करूंगी। बंद करने का वही तरीका है, दो लूप मेरे अभी क्रोशिए के ऊपर हैं, उस समय मैं नई ऊन जोड़ दूंगी, उस समय मैं नई ऊन से बुनाई कर लूंगी। ठीक, अब मुझे आगे क्या करना है कि ये प्रत्येक वी में से जो ऊपर वाला वी है, एक हम सिंगल क्रोशिया करते हुए ये वाला राउंड अपना पूरा करेंगे। ढीला ढीला ही हमको बुनना है क्योंकि मैंने ढीले का ही सोचा है, क्रोशिया मेरा मोटा है और मैं इसको ढीला ढीला ही बुन रही हूँ। साढ़े तीन एम एम का, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का ये मेरा क्रोशिया है। तो इससे मैं इस वाले राउंड को पूरा करके आपको मिलती हूँ। फिर अगले राउंड में जो मुझे ये बनाना है, जिससे ये किनारी उभरी हुई आई है, वो मैं बताऊंगी। तो मेनली हमारी ये दो लाइन है, बी कलर की, दो ए कलर की, इसकी भी दो लाइन है, इसकी भी दो लाइन है, ये बड़े वाले हैं, ये छोटे वाले हैं। तो इस तरह से ये हमारा सुंदर सा डिजाइन बनेगा। तो मैं मिलती हूँ ये वाला राउंड पूरा करके आपको। ये एक कलर की छोटी वाली जो पतली लाइन है वो हमारा पहला राउंड पूरा हमारा हो गया यहाँ आकर। अब इसमें हम चाहें तो ये जो हमारा पीछे वाली ऊन है हल्के रंग की, इसको हमें ऊपर अगर लेना है तो हम फिर से ले सकते हैं। ये हैबिट अगर हम डाल लें तो अच्छा रहता है, हम भूलते नहीं हैं फिर। तो इसको हमने लपेट कर ऊपर की तरफ ले लिया और आखिरी बार अब हम यहाँ पर आए जो शुरुआत वाली जगह है और वहां पर हमने फिर से स्लिप स्टिच से बंद किया। ये सारे राउंड ना हर बार बंद करे जाएंगे, इस बात का हमें ध्यान रखना है।
अब जो सेकंड राउंड है उसमें देखिए करना तो हमें सिंगल क्रोशिया ही है, लेकिन ये जो पीछे वाली एक अकेली ऊन है इसमें हमको सिंगल क्रोशिया करना है। बस इतना अंतर है कि हम पीछे वाली ऊन से, ये जो पीछे वाली ऊन है ना, इससे हम सिंगल क्रोशिया करेंगे, उससे ये हमारी आगे एक उभरी हुई लाइन दिखाई देती है। ये आप समझ गए? तो इस तरह से ये हमारी सेकंड राउंड जो है पतली वाली लाइन का, वो इस तरह से बुना जाएगा। तो अब हमने समझा कि ये हमारी फाउंडेशन हो गई, इसको तो हम आगे नहीं दोहराएंगे इस लाइन को। ये दो लाइनें दोहराई जाएंगी और ये दो लाइनें दोहराई जाएंगी। इस तरह से ये दो दो लाइन दोहराते हुए हम जाएंगे यहाँ तक बिना कुछ घटाए हुए। उसके बाद हमको ये घटाने का काम करना है। और ये सुंदर सी कैप बिना फोल्ड होने वाली बन गई है। मैं इसका साइज भी आपको अभी बताती हूँ। तो देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो लगभग साढ़े नौ इंच यहाँ पर है, है ना, यहाँ तक साढ़े नौ इंच है हमारी, और ऊपर फिर ये घटते घटते पाँच इंच होते होते ये तीन इंच हो गई इस तरह से। और इसकी जो लंबाई है वो भी लगभग साढ़े नौ इंच के करीब है, सवा नौ इंच, साढ़े नौ इंच, तो nine inches, nine point five inches के आसपास इसकी लेंथ हो गई। अब इसको हम देख लेते हैं थोड़ा कि कैसे घटाएंगे। तो देखिए ये हमने चार लाइनें दो दो राउंड वाली बी कलर की बुन ली हैं और पांच हमारी ये ए कलर की हो गई। इस तरह से हम राउंड में बुनते हुए आए हैं। अब हम घटाने का काम करेंगे इसको। तो घटाने का काम जब हम शुरू करेंगे तो ये मेरा लास्ट यहाँ पर आकर मुझे अभी बंद करना है इसको। ये मैं लास्ट में आकर अपना ये वाला राउंड पूरा कर लेती हूँ पहले, उसके बाद मैं बी कलर से आपको दिखाऊंगी कि हम कैसे घटाने का काम करेंगे। ये हमने अपना यहाँ पर ज्वाइन करने का काम हमें करना है और ये लास्ट में आके यहाँ पर हम ये निकाल लिया। अब हम इससे बुनाई शुरू करेंगे। तो करना तो हमको वही है, पहला राउंड हमको डबल क्रोशिए का ही लगाना है। दो या तीन चेन आप अपने ऊंचाई के हिसाब से ले लीजिए, लूज चेन है तो दो भी ले सकते हैं। और हम ये डबल क्रोशिए का राउंड है। अब देखिए अगर हमको घटाने का इस राउंड में हमने ऐसे सोचा कि हम अंदाज से आठ दस बार घटाएंगे, तो एक बार यहाँ घटा लिया, फिर यहाँ घटा लिया, इस तरह से हम थोड़ा सा घटाएंगे। तो मैं पहली बार आपको घटा के दिखा देती हूँ कि एक तो ये तरीका है, अगर इस राउंड में घटाना है तो ये हमने लिया, फिर से ऊन लपेटी और ये लिया और इस तरह से हमने एक बना लिया, तो ये अगले राउंड में ये घट जाएगा। उसके बाद हम फिर आठ दस डबल क्रोशिया Simple बना लेते हैं और उसके बाद फिर से हम घटा देते हैं एक। तो इस तरह से हम ये इस वाले लाइन में जब हम Simple डबल क्रोशिया बुन रहे हैं उस लाइन में हम इस तरह से घटाएंगे। अब अगर हम फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट वाली लाइन में घटाएंगे वो मैं आपको अगली बार घटाकर दिखाती हूँ। ये तो यहाँ मैंने एक बार लिया, ऊन लपेटी और दूसरी बार लिया और फिर सबको एक साथ मिलाकर मैंने डबल क्रोशिया बना दिया। तो मैं इस राउंड को पूरा करके फिर आपको अगले राउंड में घटाकर और दिखाती हूँ। हमने कुछ बार इस वाले राउंड में घटाया और हम अभी यहाँ पर अपने राउंड के लास्ट में आ गए। इसको हम अभी बंद करेंगे। फिर हम देखेंगे कि अगर हम फ्रंट पोस्ट बैक पोस्ट वाली लाइन में घटाएंगे तो कैसे घटाएंगे। तो इसको मैं यहाँ पर आकर ये मैंने स्लिप स्टिच से बंद कर लिया। फिर वही इस ऊन को ऊपर लाने के लिए लपेटना थोड़ा अच्छा है, ये मैंने लपेट ली उस रंग की डार्क कलर की ऊन को। अब मैं अगला अपना राउंड कर रही हूँ। तीन चेन ली मैंने और मैं एक दो बनाकर उसके बाद फिर आपको घटाकर दिखाती हूँ। ये मेरा फ्रंट पोस्ट हो गया, आगे से हो गया, ये मेरा पीछे से हो गया। अब देखिए ये मैंने पिछली बार घटाया था ना, तो ये दो का एक हो गया था। अब मैंने इसको यहाँ बुन दिया, तो ये घटने का काम हमने देखा कि पिछली वाली लाइन का जो हमारा घटने का काम था वो कैसे हुआ। अब हम इस वाली लाइन में थोड़ा सा और एक दो बुनकर फिर मैं आगे घटाती हूँ। एक ही जगह पे घटाना ठीक नहीं होता है थोड़ा, तो बीच बीच में हम घटाएंगे। तो अब देखिए जैसे ये हमारे दो हैं, दो चावल, दो डबल क्रोशिया हैं, इन दोनों की गर्दन में डाल दिया हमने और हमने यहाँ से ले लिया, बस ये हमारा घट गया एक। तो इस तरह से ये जैसे हमने फ्रंट पोस्ट में घटाया है इसी तरह से हम बैक पोस्ट में भी घटा सकते हैं। ये तो हमारा पिछली बार का घटाया हुआ है, ये हमको दिखाई दे रहा है हल्के से अभी। तो एक बार मैं आपको बैक पोस्ट में और घटाकर दिखा देती हूँ। ये हम और थोड़े से बुन लेते हैं, एकदम पास पास घटाना ठीक नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर आप बुनाई के शौकीन हैं तो, क्योंकि बेहतरीन बुनाई और क्रोशिया के वीडियोस हम अपलोड करते हैं। beginnefriendlydesigns हैं, बिल्कुल आसान और बहुत ही सुंदर। तो देखिए इस बार हम बैक पोस्ट से घटा रहे हैं और दो डबल क्रोशिया में ऊन लपेटी और ये दो डबल क्रोशिया में हमने पीछे से डाल दिया और इस तरह से हमने अपना एक डबल क्रोशिया बना लिया। तो इस तरह से ये हमने फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट से और बिना प्लेन चावल में घटाना देखा, फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट में तीन तरह से हमने फंदे घटाने का तरीका देखा। अब हम इस राउंड में थोड़े से फंदे घटाएंगे और फिर हम उसी तरह से अपना ये छोटे चावल की लाइन बुनकर और फिर घटाकर और फिर हम यहाँ पर आकर आपको मिलते हैं।
लास्ट में अगर आप थोड़ा सा एडजस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर अगर आपको दो की जगह तीन भी बुनना है तो वो आप आसानी से कर सकते हैं। देखने में अच्छा दिखना चाहिए, तो जैसा भी आप बनाना चाहें आप बना सकते हैं। ये लास्ट की हम नहीं भी डालते, हम पूरी इस वाले कलर से भी अगर हम बना दें तो भी कोई परेशानी की बात नहीं है। तो ये सब तो छोटी-छोटी बातें हैं जिसको हम कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब देखिए ये थोड़ी सी लूज ऊन की बात हो जाती है ना, ये थोड़ी सी लूज जैसी है और ये वाली जो बनी है ये थोड़ी सी टाइट लग रही है। तो ये छः लाइनें हमने कर ली और यहाँ तक हम पहुँच गए। अब अब हम ये वाली लाइन जो है इसको नहीं डालेंगे, सिर्फ हम ये जो हमारा लाइट कलर है उसी से इसको हम पूरी करेंगे। अभी हमारे लगभग यहाँ पर साठ चेन बनी है। तो इस बार अब हम डार्क कलर को तोड़ देते हैं, इसका काम हमारा ख़त्म हो गया और अब लाइट कलर से ही हमको सिर्फ काम करना है। तो अब कैसे घटाना है वो हमें थोड़ा सा देखना है। अभी तक हमने धीरे धीरे घटाया था, थोड़ी थोड़ी दूरी पर घटाया था, लेकिन अब हम ज़्यादा घटाएंगे। तो ये मैंने शुरुआत कर ली है अभी यहाँ पर, और तीन चेन, दो चेन ही लेती हूँ मैं, और ये दो चेन लेकर अब मैं आगे का काम करती हूँ। देखिए ये हम आधा बना लिया, फिर अगली बार फिर से लेके और इसको
एक साथ बंद करा।
ये मैंने यहाँ इसको आधा बंद कर लिया और अगली वाली जगह में से फिर उठाया और उसको फिर आधा बंद किया और फिर एक साथ बंद कर दिया। इस तरह से मेरे ये जितने भी साठ के थर्टी, तीस मेरे हो जाएंगे ये। तो इस तरह से मैं ये हाफ एकदम घटा रही हूँ, मैं एकदम मेरे ये आधे हो जाएंगे। यहाँ से लिया, इसको आधा बुन लीजिए, फिर यहाँ से उठाया तो उसको एक बार और दूसरी बार में इन सबको, तो ऐसे करते हुए मैं ये वाला राउंड अपना पूरा करके आपको मिलती हूँ। देखिए कितनी अच्छी सी ये हमारी शेप आ गई। तो अभी हम यहाँ पर लास्ट में आए हैं, अभी हमारा एक दो हमको और बनाने हैं, उनको हम इसी तरह से बनाते हैं। ये ऐसे इसमें से लिया, आधा बनाया, फिर अगले में से लिया और आधा बनाया, बंद कर दिया। अब लास्ट में आपका अगर कुछ कमी है, दो नहीं है, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आप आराम से एक बनाकर इसको मैं यहाँ इस वाले राउंड को बंद किया, मैंने एक चेन बना ली। अब जो अगली वाली लाइन है उसको मैं फ्रंट पोस्ट बैक पोस्ट वाली कर रही हूँ। तो ये जो है मेरे दो, माने जो मैंने घटा लिया है उसी में से मैं अब इसको ये फ्रंट पोस्ट कर लिया और ये बैक पोस्ट कर लिया। इस बार और घटाने का काम नहीं होगा, ये जो दिखाई दे रहे हैं बस इनमें से ही हम करेंगे। आप चाहें तो क्रोशिया बदल सकते हैं थोड़ा सा, अब हमको टाइट करना है, लूज नहीं करना है ज़्यादा, तो इस बात का थोड़ा ख्याल कर लीजिएगा। तो ये वाली लाइन हम पूरी इस तरह से फ्रंट पोस्ट डबल पोस्ट करते हुए पूरी घूम के मैं आकर यहाँ मिलती हूँ आपको।
ये राउंड हमने पूरा करा और अब देखिए हम दो दो एक रंग के दो लाइन के बाद हम फिर दूसरा रंग लगा रहे थे, लेकिन अब यहाँ पर हमारी दो लाइनें हो गई हैं, पर अब हम दूसरा रंग नहीं लगाएंगे, इसी को हम इसी रंग से और घटाने का काम करेंगे। तो यहाँ पर आकर हम फिर से एक बार सिंगल क्रोशिया या स्लिप स्टिच करके बंद कर लीजिए और दो या तीन चेन बनाकर अब फिर से ये वाली लाइन हमारी घटाने वाली है। इसमें से हमने लिया, आधा चावल बनाया, अभी अगले में से लिया, इसको बनाया और इन दोनों को एक साथ बंद कर दिया। तो इस तरह से ये वाली लाइन हम एक और घटाने वाली बना रहे हैं। तो ये वाली लाइन मैं पूरी करके फिर आपको मिलती हूँ। ये घटाने वाली लाइन मैं पूरी करती हूँ। देखिए इस तरह से आधा बंद किया, फिर ऊन लपेटी, अगले चेन में से लिया, फिर आधा और फिर सबको एक साथ बंद कर दिया। ये बंद करके मैं आपको मिलती हूँ फिर। ये हम घटाते घटाते देखिए कितना सुंदर इसकी शेप होती जा रही है। बस उसी तरह से ये हम दो का एक कर रहे हैं। आखिरी बार और करते हैं। ये आधे में छोड़ा, फिर अगली जगह में गए और यहाँ पे निकाला और इस तरह से ये हमारी आधे हो गए। जितने भी थे थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट चलता है, उसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। तो अब आप देखिए ये कितनी सुंदर शेप हो गई। अब हम फ्रंट पोस्ट बैक पोस्ट वाला काम नहीं करेंगे। यहाँ पर हम फिर से एक या दो लाइन में इसको और छोटा करके बंद कर देते हैं। तो फिर से हम वही तीन चेन मैंने ले ली हैं और फिर से मैं एक बार और घटाने का काम कर रही हूँ। एक में से लिया, फिर दूसरे में से लिया और फिर इनको एक साथ बंद किया। तो इस तरह मैं करके फिर आपको मिलती हूँ। ये देखिए लास्ट में आए हैं हम। अब बिल्कुल हमारा ये छोटा सा हो गया है। एक अकेला बना लेते हैं, यहाँ जगह नहीं है तो। और ये इसमें आकर जो शुरुआत वाली हमारी चेन होती है उसमें आकर हमको इसे स्लिप स्टिच से या सिंगल क्रोशिया से बंद करना है। तो यहाँ पर हम ढूंढते हैं, ये है हमारी वो चेन वाली जगह, इसको हमने बंद किया। एक चेन ले लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर बहुत थोड़ी सी ये जगह बाकी है, ये वाली, है ना। तो अगर आप पॉम पॉम लगा रहे हैं फिर तो कोई परेशानी की बात नहीं है, और अगर आप पॉम पॉम नहीं लगा रहे हैं तो यहाँ लगभग ये छः के करीब है। तो इस तरह से हमने इसको रखा, जो इसकी देखिए शेप एकदम ठीक हो रही है ना। और इसको इस तरह से बिठाकर और फिर यहाँ से एक चेन में से लिया और उधर से लिया, इस तरह से बंद कर लीजिए। कैसे भी कर लीजिए, आप सुई की मदद से करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। ये बस क्लोजिंग मैंने कर दी, सारे एडजस्टमेंट हम आराम से कर सकते हैं। बस देखिए कितनी सुंदर ये टोपी बनकर तैयार है। फिर इसको थोड़ी लंबी दूर तक इसको काटिए और इसको अच्छे से छिपाइए। इस सुंदर सुई की मदद से इसको हमें छिपाना है।
तो बस, मुझे आशा नहीं, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको यह video अच्छा लगा है। तो लाइक का बटन दबाएं। video अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। मिलते हैं फिर किसी और video में, तब तक देखते रहिए sarada knitting। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।